खबरों में हम बात करते हैं जनपद उन्नाव के, जहां बीते चार दिन पहले एक युवती जो हिंदू भाटन गांव खेड़ा की निवासी थी, उस रेप पीड़िता के साथ भी हुआ अग्निकांड। घटना को लेकर सामाजिक कार्यकर्ता व स्थानीय जनप्रतिनिधियों ने तथा पीड़ित परिवार से मुलाकात की और उनका हाल चाल लेने पहुंची अध्यक्ष महिला आयोग सुषमा सिंह।
तो आप क्या नजरिए से आप देख रहे हो?
देखिए, बहुत मतलब बड़ा जघन्य अपराध है, मतलब एक प्रकार की अमानवीय घटना, दिल को दहलाने वाली घटना, किसी भी प्रकार के संस्कारों को की मतलब धज्जियां उड़ा दी गई हैं। इस प्रकार की घटनाएं एक वहाँ हुई, उसके बाद मतलब लोगों को तो एक आइडिया चाहिए होते हैं। ऐसा लग रहा है कि इस प्रकार की मानसिकता जो लेकर चल रहे हैं उनको कुछ नया मिला है तो वो करने मतलब कहीं ना कहीं उनकी परवरिश, उनका संतुलन, उनका सोचने का तरीका सब गड़बड़ाया हुआ है।
आपको क्या लगता है जिस तरीके से हैदराबाद में चार इनकाउंटर किए गए हैं, क्या इस, इस दबाने के मामले को किए गए हैं या गुड वर्क दिखाने के लिए किया बीजेपी सरकार ने?
देखिए, बीजेपी की सरकार है या किसी की भी सरकार है, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। मुद्दा ये है कि उन्होंने क्या किया था अपराध और उनको क्या सजा मिली है। आप इसको पॉलिटिकल इशू से मत जोड़िए, क्योंकि आप अगर देखें उस परिवार के साथ क्या हुआ है, क्या बीती है, और जिन्होंने जिस प्रकार की घटना को अंजाम दिया है उनके साथ ऐसा ही भी ऐसी मानसिकता का अगर व्यक्ति है तो उसके साथ इसी भी इसी प्रकार का फांसी दे देनी चाहिए ऐसे लोगों को।
साथ।
मैडम, अभी आप यहाँ पर आई हैं और जब आप लोगों आपने बात की है, पर जो यहाँ के परिवार के लोग हैं उनसे बात की है, तो क्या कुछ आपके इस बातचीत में निकल करके आया है? शासन को आप लोग आप क्या अपनी ब्रीफिंग देंगी और आप, आपका ऑब्जर्वेशन क्या है, क्योंकि परिवार तमाम शिकायतें कर रहा है।
देखिए, परिवार के द्वारा इलाज को लेके किसी भी प्रकार की कोई शिकायत नहीं है, एक बात। दूसरी बात ये, आरोपी पांचों के पांचों तुरंत प्रभाव पे गिरफ्तार हो गए हैं, रिमांड पर हैं, वो भी कोई शिकायत नहीं है। जैसा कि पता चल रहा है कि पुराना कहीं ना कहीं कुछ आ, बात है और आ, रिश्तेदारों के माध्यम से कोई दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है, तो ऐसे ऐसे केसेस में होना संभव भी है। और हम निरंतर पुलिस से संपर्क बनाए बैठे थे, लेकिन हमें ये डी एम के द्वारा और एस पी के द्वारा और महिला थाना अध्यक्ष के द्वारा ये बताया गया था कि ऐसी कोई घटना नहीं है। लेकिन फिर भी सूत्रों के माध्यम से कहीं ना कहीं मेरे मन में एक कटिश थी कि कहीं मैं सिर्फ सुनी सुनाई बात को अपने मन में सच्चाई मान के ना बैठ जाऊं, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी खुद इस केस का संज्ञान ले रहे हैं, आज शाम को ब्रीफिंग मांगी है। तो मुझे लगा कि जब तक मैं परिवारजनों से खुद वन टू वन नहीं मिल लेती हूँ, खुद एक बार मैं उनसे।